हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड welcome to Techsore. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपको आपके vivo के फ़ोन्स में long screenshot लेना है तो आप कैसे ले सकते हैं। अगर आप चाहें तो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से भी long screenshot ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको आपके vivo के फ़ोन में जो ऑफिशियल एप्लीकेशन है उससे ही लेना है तो आप कैसे ले सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ एक बार आप लाइक के बटन पर क्लिक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए आपको सेटिंग्स में जाना होगा। यहाँ पर मैं सेटिंग्स में चले जाता हूँ और उसके बाद यहाँ पर आपको ढूंढ लेना है s capture. तो यहाँ पर मुझे एंड में मिल जाएगा, इस पर कर लेना है क्लिक। उसके बाद यहाँ पर देखिए इंस्ट्रक्शन आपको बिल्कुल लास्ट में दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर लीजिए और इसको मैं कट कर देता हूँ यहाँ से। और उसके बाद यहाँ पर देखिए Long Screenshot, तो Long Screenshot पे मुझे करना है क्लिक। दोस्तों, मैं यहाँ से आपको बता दे रहा हूँ क्या इंस्ट्रक्शन होते हैं, लेकिन मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताने वाला हूँ अभी इसके बाद। तो देखिए यहाँ पर drag the top border to select the start portion, ये सब आपको इस तरीके से कुछ दिख जाता है। तो चलिए हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो आपको बैक आ जाना है, उसके बाद यहाँ से इसे ओपन करना है और यहाँ पर आपको s capture दिख रहा होगा, इस पर कर लेना है क्लिक। तो ये ओपन हो जाएगा और यहाँ से हमें Long Screenshot पर क्लिक कर लेना है। अब देखिए कैसे आप कर सकते हैं, यहाँ पर ध्यान से देखिए। तो यहाँ पर देखिए आप यहाँ से एरिया सेलेक्ट कर सकते हैं कहाँ से आपको स्टार्ट करना है। तो इसे मैं ऊपर कर लेता हूँ और उसके बाद मैं अपना यहाँ पे YouTube पे चले जाता हूँ, ठीक है। और एक बार वापस से यहाँ से ऑन कर लेता हूँ मैं, ठीक है। और यहाँ से देखिए यहाँ पर नेक्स्ट दिख रहा है, इस पर क्लिक करूँगा तो और नीचे आ जाएगा। इसके बाद और क्लिक करूँगा तो और नीचे आ जाएगा। इस पर एक और बार क्लिक करूँगा तो और नीचे हो जाएगा। अब मुझे क्या करना है, चाहूँ तो मैं और भी कर सकता हूँ, लेकिन मुझे बस इतना ही स्क्रीनशॉट लेना है। तो यहाँ से मैं सेव कर देता हूँ। अब देखिए स्क्रीनशॉट कितना लंबा आ गया है। देखिए आप ऊपर से लेके पूरा जहाँ तक मैंने स्क्रॉल करा वहाँ तक मेरा स्क्रीनशॉट आ गया है। तो आप भी चाहे तो इस तरीके के स्क्रीनशॉट्स ले सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो techsore को सब्सक्राइब कर दे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।